आज हम सीखेंगे, आओ सीखें घड़ी देखना, घड़ी कैसे देखते हैं ये पता करना है आज, ये देखो घड़ी है और एक घड़ी में एक से लेकर बारत तक की संख्या लिखी रहती है और जो संख्या होती है उसके बीच में, जो अंक होता है उसके बीच में चार लाइन तीन सुई यह होती है एक सुई होती है छोटी सी जो ज्यादा मोटी होती हो गंटे वाली सुई होती है ये वाली और फिर इससे कुछ बड़ी और इससे थोड़ी सी पतली होती है वो मिनट वाली सुई होती है ये निले रंग की है एक एकदम पतले सी और लंबे से सुई होती ह अब जब second वाली सुई एक round पूरा लगाती है तो एक मिनट हो जाता है यहां से लेकर यहां तक एक खाने में यह नेली वाली सुई आती है मिनट वाली अब क्या है कि जब यह सुई जब चलते हैं second वाली तो यह सुई हम आखों से देख सकते हैं और अगर बहुत ध्यान से देखें तो हम यह मिनट वाली भी सुई आख से देख सकते हैं लिए गंटा वाली सुई कम देखता है अगर बहुत बड़ी सुई वो तो दिख जाता है तो यह मिनट वाली सुई जब एक राउंड पूरा जब लगाती है गंटा वाली जो मोटी सुई है वो यहां से यहां आ जाती एक खाना एक अंग तक आ जाती तो यह गंटा हो जाता है तो इस समय जो ये घंटा वाली सुई है वो बारह पर है और मिनट वाली सुई ये भी बारह पर है तो इस समय बारह बज़े हैं पहले में ओक लाग ओक लाग का मतलब होता है आप लाग बज़े आए देखते हैं बारह बच के जब पंदरह मिनट हो जाएगा तो पांच पांच 10, 5, 15 एक अंक के बीच में 5 होता है तो जब 15 हो जब 12 15 को कहते है quarter past quarter past का मतलब 7 12 बज़ के 15 मिनिट अर्थाथ 7 बारे बज़े और ये इसमें क्या है 5, 5, 10, 5, 15 15 मिनिट कम है 12 बजने में तो जब 15 मिनिट कम रहेगा तो कम के लिए 2 लगाते है quarter to quarter to का मतलब होता पाउने quarter to 12 ओक लग पाउने 12 बज़े है अब यहां आईए देखते हैं ये घंटा वाली सोई बीच में है और मिनिट वाली सोई 6 पे है 6 का मतलब पूरे का आधा आधा का मतलब हाफ half past मतलब साड़े 12 12, 12, 12 बज़े है 60 सेकेंड में एक मिनट होता है एक राउन्ड में जब यह सेकेंड वाली सोई एक राउन्ड लगाएगी तो एक मिनट और 60 मिनट में एक घंटा होता है जब यह मिनट वाली नीली सोई जब एक राउन्ड पूरा मारती है तो एक घंटा होता 12 से एक पिशुय आ जाती हैं और इसी तरीके से 24 गंटे में एक दिन होता है जब गंटे वाली सुई दो रौंड मारती है तो एक दिन हो जाता है आए देखते हैं AM और PM, AM का पुल खॉम है NT Meridian, और PM का पुल खॉम है Post Meridian, AM का मतलब है कि जब रात के 12 वजे के बाद, दोपहर के जब 12 वजतें हैं, तो वो AM वाला इस्तिति रहती है, अर्थात NT Meridian, NT का मतलब Poor, Meridian का मतलब मद्यान रेखा, मध्यान रेखा के पुरू का समय और पीम का मतलब हो गया पोस्ट मेरेडियन और जब बारा बज़े दिन के बाद से बारा बज़े रात तक का समय पीम बोला जाता है दन्यवाद